भारत मां की गोद कभी सपूतों से खाली नहीं रही, लेकिन anant lakshman kanhere जैसे वीर स्वतंत्रता सेनानी इतिहास की गहराइयों में खो से गए हैं। आज हम चर्चा करेंगे एक ऐसे mhan deshbhakt के बारे में जिनका बलिदान तो अद्वितीय था, लेकिन हम भारतीयों ने उसे भुला सा दिया है। यह बात है उन दिनों की जब महाराष्ट्र के नासिक पर जैक्सन नामक अंग्रेज राज करता था। उसने भारतीयों को तरह-तरह की यातनाएं दी, भारतीयों को तड़पाया। नासिक की सीमा से बाहर एक महान मंदिर होता था कालिका देवी का, जिस पर हर वर्ष विजय लक्ष्मी के उपलक्ष्य पर भारी मेला लगता था। एक वर्ष भारतीय नवयुवकों ने मंदिर में प्रवेश करने से पहले Vande matram का उद्घोष करने की योजना बनाई, लेकिन जैक्सन ने इस पर प्रतिबंध लगा दिया। उन दिनों एक महान वकील होते थे वामन सखाराम खेर, जो भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों के मुकदमे निःशुल्क लड़ते थे। उसकी डिग्री को जैक्सन ने रद्द करके उनको जेल में डाल दिया। उनके इस कृत्य से भारतीय भारतीयों के मन में अंग्रेजी साम्राज्य और जैक्सन के प्रति गहरी नफरत पैदा हो गई। तांबे शास्त्री नामक विद्वान के प्रवचनों पर रोक लगा दी, क्योंकि वे कथा में अंग्रेजों की तुलना रावण और कंस जैसे अत्याचारी शासकों से करते थे। बाबा राव सावरकर ने वीरतापूर्ण गीतों की एक पुस्तक लिखी। इस पर उन्हें काले पानी की सजा देकर अंडमान निकोबार भेज दिया गया। जैक्सन की इन करतूतों से युवकों का खून खौलने लगा, वे उसे ठिकाने लगाने की सोचने लगे। अनंत kanhre भी उन्हीं में से एक थे। अनंत kanhre के एक दोस्त थे गंगाराम। उन्हें वो गंगाराम के सामने भारत मां के लिए अपनी जान देने की बातें करते रहते थे। एक दिन गंगाराम ने अनंत kanhre की परीक्षा लेने की बात सोची। गंगाराम ने anant lakshman kanhere को गर्म चिमनी पकड़ने को कहा। बताते हैं anant lakshman kanhere की उंगलियां जल गई, पर उन्होंने चिमनी को नहीं छोड़ा। यह देखकर गंगाराम ने अनंत को विनायक देशपांडे, दत्तू जोशी और अन्ना कर्वे से मिलवाया। देशपांडे ने अनंत को एक पिस्तौल दी। anant lakshman kanhere ने जंगल में निशानेबाजी का अभ्यास किया। अब उन्हें तलाश थी एक अच्छे मौके की, और अंततः वो मौका आया भी। अब जैक्सन का तबादला मुंबई हो गया। उन्होंने स्थानांतरण पार्टी यानी फेयरवेल पार्टी में उनको बुलाया गया। उनके आयोजकों ने उसके लिए, उसके समर्थकों ने उसके लिए फेयरवेल पार्टी का आयोजन किया, तो anant lakshman kanhere भी वहां पहुंच गए। जैसे ही जैक्सन ने पार्टी में प्रवेश किया, anant lakshman kanhere ने उनके सीने में चार गोलियां दाग दी। जैक्सन हाय कहकर वहीं ढेर हो गया। उस दिन देश पांडे और करवे भी पिस्तौल लेकर वहां गए थे। उनकी योजना थी अगर कहीं जैक्सन अनंत लक्ष्मण से बच गया तो वो उसे ढेर कर देंगे। अनंत और उसके साथियों को पकड़ लिया गया। अनंत के साथ ही विनायक देशपांडे, अन्ना करवे को 19 अप्रैल 1910 को ठाणे के कारागार में फांसी दे दी गई। जिस समय अनंत लक्ष्मण जी को फांसी दी गई उस समय उनकी उम्र मात्र 19 वर्ष थी। 19 वर्ष की उम्र में भारत माता के लिए, भारतीयों के लिए कुछ कर गुजरने का जज्बा, अपनी जान न्यौछावर करने का जज्बा विरले ही देखने को मिलता है। ऐसी महान विभूति को, ऐसे mhan deshbhakt को मेरा नमन। jai hind, jai bharat.